भाई माईक लेना था माईक नहीं लेपा है कोगो मेरा आइफोन में चली नहीं रहा है नहीं चल रहा है तो वस्प गाईज एक और नए वीडियो में आप सब का स्वा गयते हैं तो आप इने तो देखी लिया होगा किस चीज के अंबॉक्सिंग में करने वाला हूं तो बैसिकली मैंने यह माईक्रोफोन ले लिया है जो लास्ट राइम अपन गए थे सी एस्ट लेने के लिए आखिर में मैं को मिले गया तो यह अपने जो माईक्रोफोन अभी है लिया यह के एट वायरलेस माईक्रोफोन लेकिस चाइन ब्राइंड और भाई इसमें कुछ बस इतने ही डिटेल्स लिखी है तो तुम लोग देख सकते हो यहां पर देट इंट इंट बढ़ता है तो यह मैंने लिया है मतलब मैंने बैक्जोन गए थे हम लोग पिछली व्लॉग में आपने दिखा हूं मैं और ना कि सीएस्ट गयते गुमने के लिए तो वहां से हम ल बैक्स तो लना देख स मैं ले नहीं पाया तो इस बार मुर्क मिलग तो मैंने ले दिया यह के एट है आए और के 9 जिविisas me पसफर्गस में इतना ही है के एड़ के नाइन में यह सिंगल माइक्रोफोन वाला है वायरलेस और के नाइन डॉल माइक्रोफोन है तो फटा-फट उन्बॉक्सिंग इसकी करते हैं और बढ़ता हूं और क्या के चीजें डेस्टिंग भी कर लेंगे ऑडियो कॉलिटी कैसी एस इसमें अपने को आ गया है कि छोटा सा रिसीवर देख सकते हूं यह टाइप सी रिसीवर है चिंटू सा यह टाइप सी रिसीवर है इसके साथ मैं अपने को मिला है यह लाइटनिंग जैक आईपोन के लिए विट टाइप सी यह इसका माइक्रफोन चूटू सा इसमें है टाइप सी एक चार्जिंग पूर्ट देया हुए टाइप सी बादर यह चीज यह निकाल देता है और बॉक्स में कुछ नहीं है से डॉक्यमेंट्स है जो चाइनीज में जो घंटावन पढ़ने वाले हैं और एक केबल है कि एक सस्ती सी छोटी सी टाइप सी केबल है तो जो मैं यूज नहीं करूंगा में भी कर सकता हूं नौट शूर वह पिस अपने आपने कैमरे को नौर्पल सेट करती है तो यह मेरा एंड्रोइड है तो लग अन प्ले ऑप्शन है तो सिफ़ आप यह करना है करो आपके फोन में यह हो गया कनेक्ट आपका रेसीवर कनेक्ट करना है सबसे पहले आपको यहां पर जो आपका माइक है इसके छोटा सा बटन है तो आपको प्रेस करके रखना है जैसी आप प्रेस करते हैं यहां पर ग्रीन ग्लर की लाइट इसका मतलब है कि आपका जो यह माइक्रोफोन है यह कनेक्ट हो चुका है तो मैं इस पर अभी जो रेकॉर्डिंग में अभी आप चेक देखोगे तो वह में मेरे एंड्रोइड से पहले रेकॉर्ड कर लाए तो जगा ही जगा बहुत है अपने पास तो गाइज यह एक विडियो है रेकॉर्ड और यह के एट मेरे वार्लेस माइक्रोफोन से जो मैंने पर्चस किया है यह एक नॉर्मल टेस्ट वीडियो है तो में भी में को पता निसका साउंड क्वाटी कैसा होगा तो अपन जल्दी ज को में प्लैंस है और काफी सार वीडियो और ब्लॉग के भी प्लैंस है तो इसलिए मैंने माइक्रोफोन दिया है सो अभी यह शौ्ट ब्डिए जो रेकॉर्ड होगी है यह जो मैने बारलेस माइक है के एक उस पर रेकॉर्ड यह आईपोन पर कनेक्ट है वरियोश रिश्य तो बस sound quality की काफी अच्छी आ रही होगी I hope so इसके चादे डिस्टेंस रखनी ज़रूरत है मैं कुछ इस चेक करना ही color पर अगर मैं रखता हूं अगर मैंने color पर connect किया है तो color पर connect करने के बाद sound quality कैसी ही आती है यह लोग ने कहा है कि 20 मिटर रेंज है तो अभी के अभी वह चीज़ चेक कर लेते हैं तो मैं camera वहां पर move करता हूं तो आपको easy over check लिए तो भाई मेरा room थोड़ा है मेरा messy room है तो sorry about that तो 20 मिटर बोला है 20 मिटर मैं को पता नहीं 20 मिटर होगा या नहीं होगा यहां पर मैं को दिख रहा है यहां इस पर receiver पर connectivity फूल है और आए शायद से इसकी वीडियो और वीडियो क्लारीटी तो आएगी भाई आइपोन यह तो क्लारीटी भी अच्छी होनी चाहिए अगर आप तक की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और अपना प्यार ज़रूर दिखा देना के के एक चीज़ बनाद चाहिँगा के एक और के नाइन में सिफ़ इतना ही फर्क है के नाइन में आपको दो micro receiver मिलते हैं और के एट में single micro receiver मिलता है के नाइन के जो receiver करके कर सकते हो अगर आप बाइक राइडिंग के डायम पे आप को स्ट्रीम करना है तो आप डारेकली उसमें फोल चार्ज होते रहेगा के चीज रेकॉर्ड करनी है इसका 20 मिटर का ने रेंज बताया है तो 20 मिटर का जो रेंज है इसके भी मैं रेव्यू और भी रेव्यूज करूंगा एक शॉर्ट वीडियो में उसकी भी अप्लोड करूंगा इन फ्यूचर पर फिलाल के लिए बस इतना ही है तो वह आपको पर डि कि आप डारेक्टी उनसे कॉंटाक कर सकते हों तो अब तक लिए बस इतना ही तो अगर कोई भी आपको आप डिस्क्रिप्शन कर दीजिए कि कमेंट में कि आपको एक्सवाइज जी इस्वार है तो बिल्कुल मैं पूरी हेल्प करूंग अपने हैं तो अपने मिलते हैं अग